दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HDFC bank को कि किस प्रकार से आपको ट्रेड करना चाहिए। HDFC bank को कल किस प्रकार से आपको ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि कल फ्राइडे है और एक नवंबर सॉरी एक दिसंबर है, किस प्रकार से आपको कल ट्रेड करना चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अभी आप जो चार्ट देख रहे हैं ये डेली टाइम फ्रेम पे HDFC bank का चार्ट है। इसमें आप देख सकते हैं जो आज कैंडल बनाई है ये एक हैमर बनाई है और जो कि हमारा इसका रेजिस्टेंस था HDFC bank का, वो इस लेवल पर इसका रेजिस्टेंस था। और जो last day HDFC bank ने क्लोज़ किया था वो अच्छे लेवल पर क्लोज़ किया था। और आज जो HDFC bank open हुआ है इस लेवल पे, तो आप देख सकते हैं इस लेवल पे ओपन हुआ था लगभग पंद्रह सौ उनहत्तर के लेवल पे ओपन हुआ था। और इसने एक जो लो लगाया है आज का पंद्रह सौ बयालीस के आसपास लो लगाया है और जो क्लोज़ किया है तो वो पंद्रह सौ संतावन रुपये पे क्लोज़ किया है। और ये ये इसने एक हैमर बनाया है इस लेवल पे। तो आप देख सकते हैं इधर पे कि किस प्रकार से ये लेवल एक सपोर्ट का काम कर रहा है। ये रेजिस्टेंस लेवल था जो इसने एक सपोर्ट का काम करना स्टार्ट कर दिया है। तो HDFC bank के लिए जो सपोर्ट है हमारे लिए वो इसी लेवल पे है, जो लेवल है पंद्रह सौ संतावन पंद्रह सौ अंठावन का लेवल एक सपोर्ट का काम करेगा। और इसका जो हमारा टारगेट है अभी दूसरा जो टारगेट दिखेगा आपको आगे ऊपर की तरफ और रेजिस्टेंस दिखेगा एक प्रकार से, वो पंद्रह सौ पंद्रह सौ अंठानवे सोलह सौ रुपये के आसपास है ये लेवल। ये आपके लिए एक दूसरा टारगेट होगा और रेजिस्टेंस का तरह काम करते हुए दिखेगा। और उसके बाद जो आपको टारगेट मिलेगा वो सोलह सौ छब्बीस के आसपास टारगेट मिलेगा। और इसी प्रकार से आपको आगे के जो टारगेट रहेंगे, जैसे कि ये इस लेवल के आसपास सोलह सौ बासठ का लेवल रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से आप HDFC bank को ट्रेड कर सकते हैं। और अब हम इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पे देखते हैं कि किस प्रकार से आज HDFC bank trade किया है। तो अभी आप देख सकते हैं जो आज HDFC bank open हुआ था वो इस लेवल पे ओपन हुआ था और नीचे की तरफ जाने के बाद जो इसने ट्रेंड लाइन बनाई थी पहले, उसी ट्रेंड लाइन को कंटिन्यू फॉलो करते हुए मार्केट वापस से ऊपर की तरफ निकल गया है। और इसी ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट की है मार्केट ने और इसी ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए मार्केट ऊपर की तरफ निकला है। तो देख सकते हैं किस प्रकार से आपको कल ट्रेड करना चाहिए। तो देख सकते हैं इस लेवल पे अगर HDFC bank वापस से ओपन होता है या फिर इधर पर टाइम बिताने के बाद वापस इसी लेवल के आसपास आता है तो आता है तो इस लेवल पे आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।